अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत आफ़ियत के साथ होंगे। आज मैं आपसे एक बहुत ही delicious kebab, chicken hara bhara kabab की recipi शेयर करूँगी, जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होता है क्योंकि ये palak और paneer से बनता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे प्रेशर कुकर में 20 से 25 palak ke patte। इन्हें मैंने धोकर अच्छे से साफ़ कर लिया है और साथ में है ये 250 ग्राम chicken. Chicken आपने बोनलेस लेना है। प्रेशर कुकर में हम इसलिए पका रहे हैं क्योंकि ये एक ही सीटी में रेडी हो जाएगा। और ये है वन टेबल स्पून हरी मिर्च का पेस्ट। चाहे तो आप खड़ी मिर्च डाल दें हरी मिर्च में। और ये है हाफ़ टी स्पून ज़ीरा। और साथ में है ये हाफ़ मोटी कटी हुई प्याज। उसे मैंने सिर्फ दो टुकड़े में ही काटा है। One table spoon ginger garlic का पेस्ट। और साथ में डालेंगे ये थोड़ा सा नमक अपने टेस्ट के हिसाब से। आ, सारी चीज़ें हम खड़ी इसलिए रख रहे हैं क्योंकि फिर हमें इसे ग्राइंड करना है। इसे हम देंगे हाई फ्लेम पर सिर्फ एक सीटी। एक सीटी में ही अच्छे से गल जाएगा। और साथ में हम इसमें कोई भी पानी वगैरह बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे। जो palak है वो खुद ही पानी छोड़ेगी और उसका, उसके पानी में हमारा chicken अच्छे से गल जाएगा। ये देखिए, एक सीटी में ये chicken अच्छे से गल चुका है। पानी भी इसका सूख चुका था, मुझे इसे सुखाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि पानी है तो आप इसे सुखा देना। इसे हम ग्राइंड कर देंगे। ग्राइंड करने के बाद उसका टेक्सचर कुछ इस तरह से रहेगा, ड्राई है ये। अगर इसमें पानी रहेगा तो ये बिल्कुल ही गीला होगा और कबाब का शेप नहीं बन पाएगा, क्योंकि हमें इसमें paneer की stuffing करना है, इसलिए हमें इसे ड्राई ही रखना है। इस तरह से आपने paneer का एक टुकड़ा रखना है और इसको अच्छी तरह से कवर कर देना। अगर आपको palak की क्वांटिटी ज़्यादा रखना है तो आप ज़्यादा भी रख सकते हैं। बस आपको इस बात का ख्याल रखना है कि जब आपका जो मिक्सचर है कबाब और palak के साथ जब आप गैस पर पकाएंगे ना, तो जब वो गल जाएगा तो फिर आपको इस बात का ध्यान रखना है कि उसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। अगर पानी ज़रा भी है तो आपने उसे हाई फ्लेम पे थोड़ा सा चला के सुखा देना है। इस तरह से हम सारे जो हमारा मिक्सचर है उसका इस तरह से कबाब बना के रख देंगे। आप इसे आप इसे स्टोर भी कर सकती हैं फ्रीज़र में। ये लगभग एक महीना आराम से आपके डीप फ्रीज़र में रह सकता है। आप इसे बच्चों को ज़रूर बना के खिलाइए, बहुत हेल्दी होता है। आप उसे टिफ़िन में भी दे सकती हैं। अगर आप इस तरह मज़े मज़े के खाने बच्चों को घर पर ही बना कर देंगी तो वो बाहर के खाने की ज़िद बिल्कुल भी नहीं करेंगे। फिर हम एक प्याली में लेंगे एक अंडा, उसमें डालेंगे थोड़ा सा ब्लैक पेपर और salt. उसको हम एक फोक से अच्छी तरह से बीट कर लेंगे। फिर उसमें हम कबाब को, क्योंकि इसमें हमें कबाब को डिप करना है तो अच्छी तरह से मिक्स हो जाना चाहिए।
फिर कबाब को हम इसमें डिप करेंगे और साथ में हमने रखे एक तरफ ब्रेड क्रम्स। ब्रेड क्रम्स ये मेरा घर का बना हुआ है, ब्रेड को मैंने सुखा के उसे ग्राइंड कर लिया था, बस वही है। उसके बाद एक पहले अंडे की कोटिंग करेंगे, फिर उसके बाद उसे सूखे हाथ से हम ब्रेड क्रम्स की कोटिंग करेंगे। उसके बाद हम इसे ना दस मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे ताकि जो ब्रेड क्रम्स है वो हमारे कबाब में थोड़ा सा सेट हो जाए, छूटे नहीं। उसके बाद हम उसको डीप फ्राई कर लेंगे। डीप फ्राई आपने गोल्डन ब्राउन होने तक करना है। इस तरह से आपने सब कबाबों को क्रम्स लगा देना है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें और कमेंट करें। इस तरह से सब कबाबों पे हमने ब्रेड क्रम्स लगा लिया है और उसको एक तरफ सेट होने के लिए लगभग आधा घंटे के लिए रख देंगे और फिर उसके बाद फ्राई करेंगे। ये लीजिए कबाब हमारे फ्राई हो चुके हैं। आप इसे गर्मा गर्म चाय के साथ ज़रूर खाइए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिए।